हेलो एवरीवन, आप सभी का Shashi's Tadka Kitchen में बहुत बहुत स्वागत है। सभी को मेरा प्यार भरा नमस्कार। चलिए आज की वीडियो देख लेते हैं। आज की मसालेदार बैगन सब्जी की वीडियो पसंद आए आप सभी को तो प्लीज़ आप सबसे रिक्वेस्ट है मुझे सपोर्ट करने के लिए प्लीज़ मेरे चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब। चलिए आज की मसालेदार बैगन की रेसिपी शुरू करते हैं। सबसे पहले हमें मसालेदार बैगन बनाने के लिए बैगन की आवश्यकता है। तो यहाँ सफ़ेद वाले लंबे वाले मीडियम साइज़ के मैंने बैगन ले लिए हैं। ये आधा किलो बैगन ले लिया है। इसे अच्छे से धो करके मैंने साफ़ कर लिया है, पोंछ लिया है कपड़े से। इसका मसाला तैयार करने के लिए हमें क्या चाहिए, तीन बड़ा प्याज यहाँ पर ले लिया है, आधा इंच अदरक का टुकड़ा, दस से बारह कली लहसुन ले लिया है और मैं यहाँ लाल मिर्च पाउडर का इस्तेमाल करने वाली हूँ। अगर आप हरी मिर्च डालना चाहते हैं तो हरी मिर्च इसी टाइम पेस्ट बनाते वक्त ले सकते हैं। और यहाँ पर एक बड़ा टमाटर को मैंने बारीक काट करके ले लिया है, इसे बारीक काट करके लेना है। आप सब चाहे तो टमाटर का भी पेस्ट तैयार करके ले सकते हैं। अदरक, लहसुन, प्याज इस सभी को मैं कद्दूकस करके ले लूँगी बारीक वाले साइड से। बैगन को काट करके तैयार कर लेते हैं। तो नीचे वाला थोड़ा सा हिस्सा हम काट लेंगे और साफ़ कर लेंगे और बीच से इस तरीके से कट लगा करके चेक कर लेंगे कि कीड़ा वगैरह है कि नहीं। कभी-कभी बैगन में कीड़ा वगैरह होता है तो इस तरीके से पहले चेक कर लें। और सभी को हम इस तरीके से काट लेंगे और डंठल हमें नहीं निकालना है, डंठल सहित ही हमें बैगन को लेना है। तो सभी को मैं इस तरीके से काट करके चेक कर लूँगी। बैगन कट गया है, मैंने अच्छे से देख लिया है। अब गैस पर कढ़ाई रखेंगे। कढ़ाई में मैंने यहाँ दो बड़ा चम्मच तेल डाल दिया है सरसों का। तेल अच्छे से गर्म होने देना है। तेल अच्छे से गर्म हो गया है तो सभी बैगन को इस तरीके से मैं डाल करके चलाते हुए इसे भून लूँगी। बैगन को हमें 80% कुक करना है इस तरीके से तेल में पहले ही। तो इसे हम चलाते हुए उलट पलट करते हुए बैगन को मैं 80% पका लूँगी तेल में। ये सब्ज़ी आप चावल के साथ या फिर पराठे के साथ, पूड़ी के साथ, नान के साथ एंजॉय कर सकते हैं। बहुत टेस्टी लगता है। मसालेदार बैगन की सब्ज़ी बनाना बहुत आसान है, इजी है, घर के सामग्री से ही तैयार हो जाता है। बिल्कुल ढाबे या होटल स्टाइल कह लीजिए। थोड़ी देर पका लेने के बाद चुटकी भर हल्दी डाल दिया है। हल्दी डाल करके कवर करके इसे हमें लो फ्लेम पर भूनना है। तो देखिए ये भून करके 80% कुक हो चुका है। अब इसे हम निकाल लेंगे एक प्लेट में। अब इसी कढ़ाई में दो बड़ा चम्मच तेल और मैंने डाल दिया है। तड़के के लिए यहाँ पर एक छोटा चम्मच मैंने साबुत धनिया लिया है, हाथों से क्रश करके इसे डाल देंगे और आधा छोटा चम्मच जीरा, आधा छोटा चम्मच हींग। कुछ सेकेंड के लिए इसे हमें स्प्रिंकल होने देना है। उसके बाद यहाँ पर ग्रेट किया हुआ अदरक, लहसुन, प्याज इन सभी को डाल करके हमें हल्का सुनहरा होने तक अच्छे से भूनना है तेल में।
सभी चीज़ों को एक साथ डाल करके हल्का सुनहरा होने तक भून लेना है। तो यहाँ देखिए प्याज, अदरक, लहसुन भून गया है। उसके बाद मैंने टमाटर डाल दिया है। अब टमाटर डाल करके कुछ सूखे मसाले इसी टाइम हम डाल लेते हैं, जैसे एक चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। काश्मीरी लाल मिर्च तीखा नहीं होता है, ये सिर्फ़ कलर के लिए इस्तेमाल किया जाता है। सब्ज़ी में कलर इसका बहुत अच्छा आता है। डेढ़ चम्मच धनिया पाउडर, आधा छोटा चम्मच तीखी लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच गरम मसाला, आधा छोटा चम्मच आमचूर पाउडर, एक चम्मच मैंने यहाँ कसूरी मेथी लिया है, उसे मैं हाथों से क्रश करके डाल दूँगी। इन सभी मसालों को डाल करके अच्छे से चलाते हुए अब इसे हमें लो फ्लेम पर अच्छे से भूनना है। जब तक कि मसालों से बहुत अच्छी सी खुशबू नहीं आने लगती है, तब तक हमें इसे भूनते रहना है। दो से तीन मिनट मसालों को भूनने के बाद यहाँ पर दरदरा कुटा हुआ मैंने दो बड़ा चम्मच मूंगफली यानी सिंक दाना डाल दिया है। खलबट्टे में इसे दरदरा कूट करके मैंने लिया है। ये भुनी हुई मूंगफली है। भुनी हुई मूंगफली का ही इस डिश में इस्तेमाल किया जाता है। आप चाहे तो इसके जगह पर कोकोनट पाउडर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, नहीं तो मूंगफली भी डाल सकते हैं या फिर आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। पर मूंगफली दाना अगर कूट करके डालेंगे तो इस सब्ज़ी का बहुत अच्छा टेस्ट आता है। अब इसमें दो बड़ा चम्मच मैंने दही डाल दिया है। दही डालने के बाद स्वाद अनुसार नमक डाल दिया है। अब इस मसाले को चलाते हुए लगातार हमें पाँच मिनट के लिए भूनना है। उसके बाद हम इसमें हाफ़ कप के जितना पानी ऐड करेंगे। पानी डालने के बाद हमें पाँच मिनट इसे और मसालों को भूनना है ताकि जो मसाले हैं अच्छे से भून जाए। पाँच मिनट भून लेने के बाद देखिए मसालों से ऑयल सेपरेट होने लगा है। ये अच्छे से भून गया है और मेरे किचन में बहुत अच्छी सी खुशबू आने लगी है मसालों की। अब यहाँ पर एक छोटा गिलास मैंने ले लिया है और उसी गिलास का मैंने एक एक गिलास, छोटे गिलास का मैंने पानी डाला है। ग्रेवी की थिकनेस अगर आप इसी तरीके से रखना चाहते हैं तो गिलास का एक गिलास पानी डाल दीजिए। अगर आप बैगन को सूखा ही बनाना चाहते हैं, यानी सिर्फ़ मसाले के साथ ही पकाना चाहते हैं तो सिर्फ़ मसाले के साथ बैगन को पका सकते हैं, या जिस तरीके से मैंने बनाया है ग्रेवी के साथ तो आप इस तरीके से भी बैगन को बना सकते हैं। ये आपकी चॉइस है कि आप इसे रोटी के साथ सिर्फ़ खाना चाहते हैं या चावल के साथ खाना चाहते हैं। तो जिस तरीके से आप खाना चाहें उस हिसाब से बना सकते हैं। बस अब हमें कुछ नहीं करना है, बैगन को ग्रेवी में डालना है और डाल करके थोड़ा सा हम हल्के हाथों से मिक्स कर देंगे और उसके बाद कवर करके हमें दो से तीन मिनट मीडियम फ्लेम पर पका लेना है और कुछ इस तरीके से देखिए पक जाएगा हमारा, क्योंकि बैगन को पहले ही 80 परसेंट हमने पका लिया था और 20 परसेंट रह गया था तो पक जाएगा मसालों में। और हाँ दोस्तों, इस बात का खास ध्यान रखिएगा कि मसालों में डालने के बाद बैगन को बार बार चलाना नहीं है, मिक्स नहीं करना है, वरना ये टूट जाएगा, हलवा बन जाएगा, फिर कहेंगे कि आपने बताया नहीं था।
ये लीजिए, मसालेदार बैगन की सब्ज़ी बनकर के तैयार हो गई है और एक भी बैगन मेरा टूटा नहीं है, आप सब देख सकते हैं और मसालेदार बैगन की सब्ज़ी बनकर के तैयार है। अब फटाफट से इसकी प्लेटिंग कर लेते हैं और लीजिए, चावल के साथ खाइए या पराठे के साथ या रोटी के साथ, जिसके साथ एंजॉय करना चाहते हैं एंजॉय करिए इस। ये इतना टेस्टी लगता है दोस्तों कि आप सब उंगलियां चाटते रह जाओगे। तो आपको मैं एक बैगन चेक करा करके भी दिखा दे रही हूँ। ये अच्छे से देखिए बैगन हमारा कुक हो चुका है, अंदर तक मसाले अच्छे से चले गए हैं। है ना फ्रेंड्स, इस सब्जी को बनाना बेहद आसान, घर के कुछ ही सामान से बनकर के तैयार हो जाता है। दोस्तों आज की रेसिपी अगर अच्छा लगा हो तो लाइक, शेयर और चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब। मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए अपने शशि को दीजिए इजाज़त। आप सभी का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। बाय बाय दोस्तों।